नमस्कार दोस्तों, मैं bhupendra mishra स्वागत करता हूं आप सभी का छत्तीसगढ़ के cgpsc और vyapam के ऑनलाइन video क्लासेस में। दोस्तों, आज मेरे चैनल का 500 सब्सक्राइबर पूरे हो गए हैं। इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों कि आप सभी लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया, मेरे video को पसंद किया। अगर जिन लोगों जो ये video पहली बार देख रहे हैं और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ जो video देख रहे हो उसके नीचे में ये रेड कलर का ऐसे सब्सक्राइब का निशान दिख रहा होगा, उसको क्लिक करिएगा और ये जो बेल का आइकॉन है उसको क्लिक कर दीजिएगा। उससे क्या होगा, जैसे ही मैं कोई video डालूंगा उसका तुरंत का तुरंत आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाएगा। ये एकदम निःशुल्क रहता है, इसके लिए कोई चार्जेस नहीं लगते हैं। video पसंद आए तो लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। दोस्तों, आज की video में हम लोग छत्तीसगढ़ में स्वतंत्रता आन्दोलन को देखेंगे, जिसमें जो समाचार पत्र जो यूज हुआ है उसको भी मैंने ट्रिक बताया है, मतलब ट्रिक यूज किया हूँ, स्टोरी यूज किया हूँ, कुछ कुछ जगह एक आध जगह बस डायग्राम है, डायग्राम इसमें कम है, ट्रिक यूज हुआ है इस video में। तो आप लोग लास्ट तक video देखिएगा, ये video आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का video. दोस्तों, आज हम लोग छत्तीसगढ़ में स्वतंत्रता आन्दोलन का देखेंगे, शुरुआत कैसे हुआ था। ये इसका part 1 है, ये 3-4 पार्ट में जाएगा क्योंकि स्वतंत्रता आन्दोलन थोड़ा सा बड़ा है। देखिए, स्वतंत्रता आन्दोलन में मेन योगदान किसका था, तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के। किसका था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। तो ये राष्ट्रीय स्तर पे है और ये क्या है, पूरा का पूरा इसका छोटे-छोटे फिर राज्यों में भी इफेक्ट आया था। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का है क्या और इसकी स्थापना कब हुआ था। तो 28 दिसंबर 1885, डेट याद रखना, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुआ है, 28 दिसंबर 1885 को। और ये देखिए, हल्का सा डायग्राम बनाया हूँ इसका छोटा सा, क्या है ये, मान लीजिए ये अध्यक्ष है, तो इनका नाम क्या है, विमेश चंद्र बनर्जी की अध्यक्षता में। ये जो लोग हैं ये, ये 72 प्रतिनिधि थे। स्टार्टिंग में जब पहला जो उसका मीटिंग हुआ था तो उसमें 72 लोगों ने पार्टिसिपेट किया था। और बात करें इसके संस्थापक तो ए ओ ह्यूम है। ये जो है ए ओ ह्यूम, ये जो संस्थापक है ये रिटायर आईसीएस ऑफिसर थे। क्या है ये संस्थापक ए ओ ह्यूम है और ये क्या है, रिटायर आईसी, आईसीएस ऑफिसर है। और अध्यक्ष कौन है, तो विमेश चंद्र बनर्जी की अध्यक्षता में हुआ है। मेन पूछता है कि कहाँ पर हुआ है। और एक चीज़ और याद सकते हैं, रख सकते हैं कि उस समय वायसराय कौन थे, तो वायसराय थे लॉर्ड डफरिन के काल में हुआ है। किसके काल में हुआ? लॉर्ड डफरिन के काल में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 28 दिसंबर सन 1885 को हुआ है। दोस्तों, ये गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज बम्बई के ग्वालियर टैंक मैदान में हुआ था। लोकेशन पूछता है कि किस जगह पर हुआ है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना, तो गोकुल दास तेजपाल संस्कृत कॉलेज बम्बई के ग्वालियर टैंक मैदान में 72 प्रतिनिधियों ने उसमें भाग लिया था। और यही संस्था आगे चलकर भारत को स्वतंत्र कराने में मुख्य भूमिका निभाया और अपने छत्तीसगढ़ में भी इसका विशेष योगदान है। इस चीज़ को याद रखना है। मेन है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के बारे में जानना।
अब मान लीजिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हो गई है 28 दिसंबर सन अठारह सौ पचासी को। अब मान लो छत्तीसगढ़ से बुलाया जा रहा है लोगों को, तो कब बुला रहे हैं? चार साल बाद। ये देखो तो चौका मार दिए, समझ जाओ। अठारह सौ पचासी के बाद क्या गया, एक चौका मार दिया गया है। तो सन अठारह सौ पचासी में चार जोड़ो कितना हो गया? अठारह सौ नवासी। और इसमें क्या हुआ है? बम्बई अधिवेशन। ये सिर्फ याद करने के लिए बोल रहा हूँ मैं सब। एक चौका मार दिए समझ जाओ, तो पचासी में चार जोड़ो कितना हो गया? अठारह सौ नवासी। और इसमें पहली बार छत्तीसगढ़, ये जो बम्बई अधिवेशन हुआ था, इसमें छत्तीसगढ़ से लोग भाग लेने के लिए गए थे। ये जो अठारह सौ नवासी का जो बम्बई अधिवेशन है वो कहाँ, किसकी अध्यक्षता में हुआ था? तो विलियम बेडरबर्ग की अध्यक्षता में हुआ था। किसकी अध्यक्षता में हुआ था? विलियम बेडरबर्ग की अध्यक्षता में। और कहाँ हुआ था? तो मुंबई में हुआ था। बात करें तो मध्य प्रांत से इसमें दो सौ चौदह प्रतिनिधियों ने अधिवेशन में भाग लिया था। और हमारे छत्तीसगढ़ से किन्होंने लिया था, उसका एक छोटा सा ट्रिक है, सीपी ला सप्रे। क्या है? सीपी ला सप्रे। सी से है सी एम ठक्कर, पी से है पंडित रामदयाल तिवारी, ला से है ला से है वामन राव लाखे ना, ला से क्या है? वामन राव लाखे और माधव राव सप्रे हैं चौथे। तो चौका मारने के लिए बुलाया गया है सीपी ला सप्रे। सीपी को लेकर क्या बोल रहे हैं? चौका मारने के लिए समझ जाओ। चौका मारना है अठारह सौ नवासी में बम्बई में, तो बोला जा रहा है सीपी ला सप्रे। तो क्या हो गया? सी से सी एम ठक्कर, पी से पंडित रामदयाल तिवारी, ला से क्या है? वामन राव लाखे और सप्रे से माधवराव सप्रे। इनको याद रखना है। फिर ये जब उन लोग वापस आए, ये अपने चारों प्रतिनिधि छत्तीसगढ़ आए, तो इन्होंने क्या किया? कांग्रेस का प्रचार प्रसार किया। इस चीज़ को याद रखना है अपने को, कांग्रेस का प्रचार प्रसार कर रहे हैं अभी। एक ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा है इसको, लेकिन यहीं पे देख लेते हैं। जो प्रजा हितैषी है, अब ये अठारह सौ नवासी नवासी का ही काम है अभी, तो अठारह सौ नवासी में प्रजा हितैषी एक साप्ताहिक समाचार पत्र था। छत्तीसगढ़ में प्रकाशित पहला समाचार पत्र है, लेकिन ये साप्ताहिक है, याद रखना। और ये राजकीय समाचार पत्र था जो कि राजनांदगांव रियासत के राजा बलराम दास के संरक्षण में निकलता था। तो किसके संरक्षण में निकल रहा है ये? तो राजनांदगांव रियासत के राजा बलराम दास जी के संरक्षण में। और प्रजाहितैषी के संपादक कौन थे? तो भगवान दीन सिरोकिया। संपादक कौन है? भगवान दीन सिरोकिया, इसको भी याद रखना है। अब देखिए अगला जो अधिवेशन हो रहा है वो अठारह सौ इक्यानवे में हो रहा है, तो जस्ट दो साल बाद। और ये किसकी अध्यक्षता में हो रहा है? तो ये आनंद चार्लू। किसकी अध्यक्षता में हो रहा है? आनंद चार्लू। तो इस बार कहते हैं नौ एक। देखिए अठारह सौ इक्यानवे मतलब नौ एक है ना, तो बोलते हैं कि नौ एक, किसी एक को मत लेकर के आओ जो पिछले बार छत्तीसगढ़ से लेकर के आए थे। याद रखना, चार ही खिलाड़ी लेकर के आना है, लेकिन बोलते हैं नो एक, किसी एक को मत लेकर के आओ जो पिछले बार आए थे। तो अठारह सौ इक्यानवे में कौन था जो नहीं गया था और अठारह सौ नवासी में गया था, ये चीज़ को याद रखना है। बाकी दोनों के तीनों के तीनों क्या है, कॉमन ही है।
तो ये जो अठारह सौ इक्यानवे है तो नागपुर में जो हुआ उसमें क्या हुआ, कोई एक प्रतिनिधि नहीं जाएगा। तो देख लेते हैं। और मेन था ये हुआ क्यों था, तो जंगल एवं नहर कर का व्यापक विरोध करने के लिए ये नागपुर में हम लोगों ने किया था। और देखिए ना से नहीं ले जाना है से नागपुर भी याद रख सकते हो, ना से क्या है, नागपुर में है। तो जैसे कि छत्तीसगढ़ से कौन कौन गया है, तो सीपी धर सप्रे, क्या है, सीपी धर सप्रे। वहां पर क्या था, सीपी ला सप्रे, यहाँ पर है सीपी धर सप्रे, मतलब सीपी को लेकर के आना है और वो जो वामन राव लाखे जी हैं वो छूट जाएंगे, कोई एक नहीं है ना, इस चीज़ को याद रखना। नौ एक इक्यानवे है। तो सी से क्या है, सी एम ठक्कर, पी से है पंडित रामदयाल तिवारी, और धर से है बद्रीधर दीवान और माधवराव सप्रे। अब ये चार गए जो अठारह सौ इक्यानवे में हुआ। अब बात करें यहाँ से तो इक्यानवे में हुआ है, लेकिन इसके बीच में जो उन्नीस सौ ईस्वी में था मासिक पत्रिका छत्तीसगढ़ मित्र का प्रकाशन हुआ। ये हमारे जो माधवराव सप्रे जी हैं इन्हीं के नेतृत्व में हुआ। इसके संपादक कौन थे, तो माधवराव सप्रे। तो उन्नीस सौ में क्या हुआ है, छत्तीसगढ़ में मासिक पत्रिका, ये जो छत्तीसगढ़ मित्र है वो क्या है, मासिक पत्रिका है। पेपर का क्या नाम है, तो छत्तीसगढ़ मित्र। इसके संपादक कौन है, माधवराव सप्रे। लास्ट में एक ट्रिक बताया हूँ, वो ट्रिक से आप लोग को आराम से याद हो जाएगा सब कुछ, कौ, कौन कौन सा पत्रिका किसका है करके। इसके संपादक कौन है, तो माधवराव सप्रे। ये कहाँ से निकलता था, तो पेंड्रा रोड बिलासपुर से निकलता था। बात करें इसकी छपाई कहाँ से होती थी, तो कयूमी प्रेस से होती थी। स्टार्टिंग में क्या है, कयूमी प्रेस से हो रही है जो कि रायपुर में है। बाद में क्या गया, देश सेवक प्रेस नागपुर से होने लगा। बाद में क्या हुआ, देश सेवक प्रेस नागपुर से होने लगा। ये सब याद रखना है, पीएससी कुछ भी पूछ सकता है। ये जो छत्तीसगढ़ मित्र समाचार पत्र था जिसको अपने माधवराव सप्रे जी ने स्टार्ट किया था, संपादक किया था, तो ये उन्नीस सौ से स्टार्ट हुआ और उन्नीस सौ तीन तक ही चल पाया था। क्योंकि क्या हुआ था, ज़्यादा प्रॉफिट नहीं हो रहा था, घाटे के कारण अब इनके जेब से पैसा जा रहा था, तो कितने दिन तक चलाएं, तो इन्होंने क्या किया था, बाद में बंद कर दिया था उन्नीस सौ तीन में घाटे के कारण। बात करें तो इसमें जो अपने माधवराव सप्रे जी हैं इनके कुछ मददगार भी थे, याद रखना है। वामन राव लाखे इनका सहायता करते थे, रामाराव चिचोलकर जी मदद करते थे, ना सिर्फ प्रेस छापने में मतलब पेपर बनाने में, बल्कि आर्थिक भी मदद कर रहे थे वामन राव लाखे और रामाराव चिचोलकर जी। उसके बाद जो देश में क्या घटना हुई, देखिए जो हमारे छत्तीसगढ़ में क्या इफेक्ट आएगा, जो देश में इफेक्ट चल रहा है। तो हमको अगर छत्तीसगढ़ का इतिहास पढ़ना है स्वतंत्रता आंदोलन का, तो भारत से रिलेट करके ही पढ़ना पड़ेगा। तो देखिए उन्नीस सौ पाँच में क्या हुआ है, बंग भंग आंदोलन हुआ है। कारण क्या था, सन उन्नीस सौ पाँच में वायसराय लॉर्ड कर्जन ने बंगाल विभाजन की घोषणा कर दिया। अब कब किया है, बीस जुलाई उन्नीस सौ पाँच को क्या कर दिया है, ये जो लॉर्ड कर्जन उन्होंने बोल दिया कि अब बंगाल को बांट देंगे दो भागों में। क्यों बांट रहे हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा क्रांतिकारी हो रहा था ना। अब बंगाली दादा किमी बोले ऐसे वैसे करके चल रहे हैं उन लोग, बंगाली लोग फुल एकदम आंदोलन कर रहे हैं, उधर आसपास के लोग भड़का रहे हैं, हाँ तो सीमा बांट दिए, ये बंगाल है, यहाँ से यहाँ जाओगे तो पहले सब परमिट वर्मिट लेकर के जाना पड़ेगा। क्या किया, बंगाल को बांट दिए और बोला गया था कि ये 16 अक्टूबर 1905 से लागू होगा। 20 जुलाई 1905 को घोषणा की और बोल दिया है कि 16 अक्टूबर 1905 से क्या होगा, बंगाल दो भागों में बढ़ जाएगा। तो लोगों ने इसको विरोध किया और 16 अक्टूबर 1905 को क्या किया, काला दिवस के रूप में मनाया था। क्या है, 16 अक्टूबर 1905 को देश में सॉरी शोक दिवस मनाया है ना, क्या दिवस मनाया है, शोक दिवस मनाया गया है। 1911 में क्या हुआ है, जॉर्ज पंचम ने दिल्ली में बंगाल विभाजन वापस ले लिया है। 1911 में क्या कर दिया था, जॉर्ज पंचम ने दिल्ली में क्या किया, बंगाल विभाजन वापस ले लिया। और ये फिर बंग भंग आंदोलन क्यों हो रहा था, क्योंकि क्या किया गया है, बंगाल को दो भाग में बांट दिया गया है। अब बोल रहे हैं कि नहीं नहीं ठीक है चलो बंगाल क्या है एक ही है, तो अब बंग भंग आंदोलन कोई मतलब ही नहीं है। तो ये 1911 में क्या हो गया था, बंग भंग आंदोलन खत्म हो गया था। बात करें स्वदेशी आंदोलन, इसका छत्तीसगढ़ में इफेक्ट आएगा। स्वदेशी आंदोलन क्या था, ये जो बंग भंग आंदोलन के कारण ही ये भी प्रारंभ हुआ था। इसका उद्देश्य था स्वदेशी प्रचार व विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करना। मतलब क्या है, स्वदेशी आंदोलन 1906। ध्यान दो, बंग भंग कब स्टार्ट हुआ है, मतलब कि बंगाल को बांटा गया है 1905 में। अब जस्ट उसी समय एक साल बाद ही समझ जाओ, स्वदेशी आंदोलन 1906 में स्टार्ट हो गया है। अब ये क्या है, बंग भंग के कारण प्रारंभ हुआ था। अब इसमें क्या बोल दिए, नहीं अब हम विदेशी सामान यूज नहीं करेंगे, हम विदेशी सामान यूज कर रहे हैं तो अंग्रेजों को फायदा हो रहा है, ये तो गलत है, हम क्यों अंग्रेजों को फायदा करवाएं, हमारा काम अंग्रेजों को नुकसान करवाना रहेगा। और हम क्या करेंगे, सिर्फ और सिर्फ स्वदेशी सामानों का उपयोग करेंगे, जिससे क्या होगा, यहाँ के लोगों को फायदा होगा। तो इसके तहत निम्न काम हुए थे, ये सब देश का है ना। राष्ट्रीय शिक्षा परिषद 1906 का गठन हुआ। राष्ट्रीय शिक्षा परिषद का गठन कब हुआ है, तो 1906 में हुआ है। राष्ट्रीय कॉलेज 1906 में ही बना, अरविंद घोष द्वारा कलकत्ता में बनाया गया था। तो राष्ट्रीय कॉलेज किसके द्वारा बनाया गया है, तो अरविंद घोष के द्वारा, और कहाँ बना है, तो कलकत्ता में। राष्ट्रवादी काव्य गद्य और पत्रिका का विकास हुआ। अब 1906 से क्या हुआ कि राष्ट्रवादी काव्य का वर्णन गाने लग गए, जैसे कि वंदे मातरम है, जगह जगह वंदे मातरम का गाना होगा। अंग्रेजी से बहुत चिढ़ते थे वंदे मातरम गाने से। एक फैक्ट है, याद रख सकते हैं हम लोग, क्या है कि ये स्वदेशी आंदोलन का then नहीं है। हमारा जो छत्तीसगढ़ का जो राजकुमार कॉलेज है ना, इसकी स्थापना कब हो गई थी, तो अठारह सौ बयासी में। कब हो गया है, अठारह सौ बयासी में इसका नींव रखा गया है, और अठारह सौ बयानवे में क्या हुआ, यहाँ से क्लास स्टार्ट हुआ है। और ये क्या था, उच्च वर्ग के बच्चों के लिए यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ जो जैसे उच्च समाज के जो बच्चे हैं, जनरल कैटेगरी के बच्चों को क्या किया जा रहा था, यहाँ पर शिक्षा दे रहे थे। तो अब इसका जो, अब देखिए जो स्वदेशी आंदोलन 1906 से स्टार्ट हुआ है, लेकिन ये अपने यहाँ तो क्लासेस कब से शुरू हो गए, उन्नीस अठारह सौ बयानवे से। मतलब जो राजकुमार कॉलेज है ना, वो स्वदेशी आंदोलन की देन नहीं है, वो पहले से ही था।
ठीक है, इस चीज़ को याद रखना है अपने को। आगे देखते हैं हम लोग। 1906 में क्या हुआ, जो सीएम ठक्कर द्वारा रायपुर कांग्रेस की स्थापना किया गया। तो छत्तीसगढ़ में रायपुर कांग्रेस कमेटी की स्थापना कब हुआ है? तो 1906 में। किसने किया था? सीएम ठक्कर ने। और इसी समय क्या हुआ, पंडित सुंदरलाल शर्मा ने सदस्यता ग्रहण किया था। तो पंडित सुंदरलाल शर्मा ने कांग्रेसी सदस्य कब ग्रहण किया? तो 1906 में। बात करें तो सौमित्र मंडल नामक संस्था स्थापित किया पंडित सुंदरलाल शर्मा ने। कब किया है? 1906 में। किसी कुछ पुस्तक में इसको 1905 भी दिया है, लेकिन सही उत्तर इसका 1906 है, याद रखना। सौमित्र मंडल नामक संस्था स्थापित किया पंडित सुंदरलाल शर्मा ने, कब किया है? 1906 में। किसी किसी पुस्तक में क्या है? हाँ 1905 दिया है, याद रखना। 1906 एक बार व्यापम ले चुका है ना, इसलिए बता रहा हूँ। मंडल ने क्या किया है? छत्तीसगढ़ में राष्ट्रीय भावना जागृत किया। अब ये जो सौमित्र मंडल है क्या कर रहा है, हमारे राज्य में क्या कर रहा है, राष्ट्रीय भावना को जगा रहा है कि हम देश के प्रति कुछ करें, ऐसे वैसे करके कुछ। और एक चीज़ और याद रखना है कि छत्तीसगढ़ में स्वदेशी आंदोलन जो कि 1906 से स्टार्ट हुआ, तो किसने चलाया है? किसने चलाया है? सुंदरलाल शर्मा ने। इसको छत्तीसगढ़ का गांधी भी कहा जाता है सुंदरलाल शर्मा जी को, आगे चल के बताऊंगा मैं आप लोगों को। स्वदेशी आंदोलन 1906 में किसने स्टार्ट किया है छत्तीसगढ़ में? तो सुंदरलाल शर्मा ने चलाया है। अब देखते हैं हम लोग 1907 का कांग्रेस अधिवेशन। ये क्या हुआ? 1907 का कांग्रेस अधिवेशन सूरत में हुआ था। इसकी अध्यक्षता किसने किया था? इसकी अध्यक्षता रास बिहारी घोष ने किया था। ये यहाँ पे मैं लिखना भूल गया हूँ। इसकी अध्यक्षता किसने किया है? रास बिहारी घोष ने किया है, याद रखना है। 1907 का जो कांग्रेस अधिवेशन सूरत में हुआ था उसकी अध्यक्षता किसने किया है? तो रास बिहारी घोष ने किया है। कांग्रेस इस अधिवेशन में क्या हुआ था, दो भागों में बट गया था। गरम दल में क्या हो रहा था, यहाँ पे लोग चाहते थे कि हम जो अपना नेता बनाए, कांग्रेस का जो अध्यक्ष होगा वो गरम दल वाले चाहते थे कि लाला लाजपत राय बने, नरम दल वाले चाहते थे कि नहीं रास बिहारी घोष जी बने। तो अब इन दोनों में अनबन हो गया, क्योंकि रास बिहारी घोष जो थे वो चाहते थे कि हम शांति के साथ स्वतंत्रता प्राप्त करेंगे, और लाला लाजपत राय चाहते थे नहीं मार देंगे अंग्रेजों को, ऐसे कुछ करके कॉन्सेप्ट था इनका। लाला लाजपत मतलब लाला लाजपत थोड़ा उग्र प्रवृत्ति के थे। तो क्या हुआ इस समय, क्या हुआ, विभाजन हो गया कि गरम दल वाले बोले कि हम लोग लड़ाई करके प्राप्त करेंगे, नरम दल वाले बोले नहीं हम लोग शांति के साथ, हम लोग अहिंसा के पुजारी हैं, ऐसे करके हम लोग स्वतंत्रता प्राप्त करेंगे करके। तो विभाजन का जो कारण था, स्वराज प्राप्त करने के तरीकों में मतभेद था, और तत्कालिक कारण क्या था, अध्यक्ष का पद भी होना था। तत्कालिक कारण क्या था, अध्यक्ष पद को लेकर हुआ। इस अधिवेशन में बात करें, हमारे छत्तीसगढ़ से क्या हुए थे, कुछ लोग गए थे, जैसे कि सुंदरलाल शर्मा जी गए हैं, नारायण राव मेघावले जी गए हैं, शिवराम मुंजे जी गए हैं। ये तीनों क्या है, वहाँ पर जो कांग्रेस का जो सूरत अधिवेशन हुआ है उसमें गए हुए थे, सुंदरलाल शर्मा, नारायण राव मेघावले, शिवराम मुंजे जी। तिलक के विचारों का उदारवादियों में जमकर विरोध किए भी किया और बात धक्का मुक्की तक पहुंच गई। मतलब क्या है कि अब लोग गरम दल नरम दल अब लड़ रहे हैं ना कि हम ऐसे ऐसे करेंगे, तो गरम दल वाले तो एकदम नरम दल वाले पे तो हावी पड़ जाएंगे, धक्का मुक्की भी देंगे क्योंकि उन लोग गरम दल के हैं। तो क्या हुआ था, बात धक्का मुक्की तक चली गई थी। तो हमारे ये जो छत्तीसगढ़ से जो गए थे प्रतिनिधि लोग, उन्होंने कहा कि क्यों लड़ रहे हो भाई आपस में। इन्होंने क्या किया था, वहाँ पर लोगों को समझाने उमझाने का भी काम किया था। छत्तीसगढ़ के प्रतिनिधियों ने बीच बचाव कर तिलक को बचाया भी था। वापस आकर सुंदरलाल शर्मा ने धमतरी, रांची, महासमुंद में स्वदेशी वस्तुओं की दुकान खोली। तो सुंदरलाल शर्मा ने कहाँ कहाँ स्वदेशी वस्तुओं की दुकान खोली है, तो धमतरी में, राजीव में और महासमुंद में स्वदेशी वस्तुओं की दुकान खोली। राजनांदगांव में बात करें तो ठाकुर प्यारेलाल सिंह, शिवलाल मास्टर एवं शंकर खरे ने स्वदेशी आंदोलन चलाया था। राजनांदगांव में कुछ भी होगा ना तो ठाकुर प्यारेलाल सिंह का नाम याद रखना है। राजनांदगांव में कुछ भी हो रहा है तो हाँ तो ठाकुर प्यारेलाल सिंह, इनको सहकारिता का जनक भी कहा जाता है, आगे बताऊंगा आप लोग को। कुछ भी हो रहा है राजनांदगांव में तो क्या कर देना है, हाँ ठाकुर प्यारेलाल सिंह ने किया होगा। इसके आगे देखते हैं, इसका जो मुख्यालय था वो कहाँ पर था, जो स्वदेशी आंदोलन का, तो सारा, सारंग, सारंगपाली स्थित मुदलियार का घर था। स्वदेशी आंदोलन का जो मुख्यालय था वो था सारंगपाली स्थित मुदलियार का घर था। बात करें रायपुर में प्रांतीय कांग्रेस सम्मेलन हुआ 1907 में, और जैसे कि वहाँ पर दो भागों में कांग्रेस बढ़ गया है, सेम वैसा यहाँ भी होगा, कांग्रेस दो भागों में बढ़ जाएगा। बताया ना, भारत का पूरा का पूरा इफेक्ट अपने छत्तीसगढ़ में आएगा। रायपुर में प्रांतीय कांग्रेस सम्मेलन हुआ 1907 में। रायपुर के टाउन हॉल में कांग्रेस का प्रांतीय सम्मेलन हुआ। कहाँ हुआ था ये? टाउन हॉल में हुआ था, रायपुर के टाउन हॉल में। इसमें मध्य प्रांत व बरार के कांग्रेस नेताओं ने भी भाग लिया था। बात करें ये जो सम्मेलन हुआ है इसके अध्यक्ष कौन थे, तो श्री केलकर जी थे। स्वागताध्यक्ष थे बैरिस्टर हरि सिंह गौर। याद रखना है सबका कि 1907 में जो रायपुर कांग्रेस प्रांतीय कांग्रेस का सम्मेलन हुआ उसके अध्यक्ष कौन है, श्री केलकर। स्वागताध्यक्ष कौन है, बैरिस्टर हरि सिंह गौर। क्या हुआ, सूरत अधिवेशन का जो प्रभाव था वो यहाँ भी स्पष्ट रूप से दिखाई दिया और कांग्रेस यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ भी दो भागों में बढ़ गया। दो भाग क्या हुए यहाँ भी, गरम दल और नरम दल। गरम दल में थे दादा साहब फाफाड़े, पंडित रविशंकर शुक्ल, माधवराव सप्रे, छेदीलाल और ई राघवेंद्र राव। ध्यान देना, पंडित रविशंकर शुक्ल उस दिन क्या थे, गरम दल में थे, बाद में ये नरम दल साइड हो गए थे। नरम दल में थे श्री केलकर, हरि सिंह गौर और डॉक्टर मुंजे। इन सब का नाम याद रखना, गरम दल में कौन कौन थे और नरम दल में कौन कौन थे। देखिए हमारे छत्तीसगढ़ में विभाजन का क्या कारण बना। जो देश में विभाजन का कारण था वो तो तत्कालिक अध्यक्ष थे कि लाला लाजपत राय को बनाया जाए कि रास बिहारी घोष को बनाया जाए, और साथ ही साथ क्या था कि हम लोग क्या करें कि किस तरीके से आज़ादी प्राप्त करें। और हमारा जो छत्तीसगढ़ में कारण बना वो वंदे मातरम राष्ट्रीय गीत से के कारण हुआ था। दादा साहब फाफाड़े अधिवेशन की शुरुआत इस गीत से करना चाहते थे, वंदे मातरम गीत से, किंतु सुझाव से हरि सिंह व मुंजे असहमत थे। क्या हो रहा था अंग्रेज उस समय वंदे मातरम के गीत से बहुत ज़्यादा चिढ़ते थे, तो अगर कोई भी वंदे मातरम गीत गाता था तो उसको तुरंत का तुरंत जेल में बंद कर देते थे। तो हरि सिंह मुंजे, हरि सिंह व मुंजे ने कहा कि नहीं नहीं, हम लोग क्या करते हैं, वंदे मातरम गीत से नहीं करेंगे। लेकिन फाफाड़े साहब बोले कि नहीं करेंगे मतलब करेंगे, हम लोग देश को आज़ाद करने के लिए शुरुआत किए हैं, मतलब हम लोग वंदे मातरम गीत गाएंगे, इससे हमें प्रेरणा मिलती है, ऐसे वैसे करके वो कुछ बोला इन्होंने दादा साहब फाफाड़े ने। तो ये सब गुस्सा हो गए, मतलब नरम दल वाले बोले नहीं ऐसा नहीं होगा, मतलब नहीं होगा। तो दादा साहब जो फाफाड़े थे गुस्सा आ गया। अब गरम दल वाले हैं तो गुस्सा तो आएगा ना भाई, तो गुस्सा आ गया और फिर पंडाल छोड़कर चले गए, मैं नहीं रहूँगा जाओ यहाँ पर। और फिर हनुमान मंदिर गए, वहाँ का जो तात्यापारा में एक विशाल जनसभा को संबोधित किया। क्या किया इन्होंने वहाँ पर, पंडाल छोड़कर चले गए हैं और हनुमान मंदिर में तात्यापारा में विशाल जनसभा को संबोधित किया है अपने दादा साहब फाफाड़े ने। अब बताया था उस दिन क्या थे, पंडित रविशंकर शुक्ल भी गरम दल के पक्ष में थे। तो इन्होंने क्या किया, फाफाड़े के सुझाव मानने के लिए नरमपंथियों को कहा, एकदम प्यार से समझाया, तो नरमपंथी है, जानते तो हो नरम दिल वाले, हाँ तो मान गए, चलो ठीक है मान गए। तो क्या हुआ, अब नरमपंथी गए फाफाड़े साहब को मनाने के लिए कि आ जाइए आप लौट करके, तो ये बोले नहीं आऊँगा, मतलब नहीं आऊँगा। गरम दल वाले हैं तो गुस्सा हो गए हैं, नहीं आए। उस समय क्या था, वंदे मातरम गाना प्रतिबंधित भी था। अब बात करें अब 1905 का जो परिसीमन हुआ था, ये आप लोग को बता दिया था। इसका घोषणा कब हुआ है, 1900 में हुआ है। कारण क्या था, स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए बढ़ते क्रांतिकारी घटनाओं को रोकने के लिए ब्रिटिश शासन ने परिसीमन किया था। और इसमें क्या किया गया है कि संबलपुर, जो कि छत्तीसगढ़ का उस समय सर्वाधिक विकसित और साक्षर जिला, को उड़ीसा में जोड़ दिया गया है। और जो सरगुजा के जो पिछड़ा क्षेत्र था, मतलब जो छत्तीसगढ़ का डेवलप क्षेत्र है, उसको उड़ीसा में जोड़ दिए। और छत्तीसगढ़ के लोग पिछड़े के पिछड़े रहे हैं, उसलिए क्या किया गया है, जो सरगुजा साइड का जो पिछड़ा का एरिया था, कोरिया, देवगढ़, चाकभगार साइड का एरिया, उसको छत्तीसगढ़ में जोड़ दिए। अब देखिए पांच रियासत को जोड़ा गया था, एक बार ट्रिक बता चुका हूँ, फिर से बता दे रहा हूँ। वो पांच रियासत क्या क्या थे, ट्रिक था कोच सर जाऊँ, क्या ट्रिक है, कोच सर जाऊँ, को से क्या है कोरिया, च से चाकभखार, स सर से है सरगुजा, ज से है जसपुर और उ से है उदयपुर। इसको क्या किया गया है तो छत्तीसगढ़ में जोड़ दिया गया है 1905 में। आगे देखें तो 1907 में क्या हुआ है, छत्तीसगढ़ में प्रथम छात्र हड़ताल हुआ है। और ये किसके नेतृत्व में हो, कहाँ हुआ है, तो ये राजनांदगांव में हुआ है। और आप लोगों को पहले बोला था राजनांदगांव में कुछ भी हो रहा है तो नाम किसका, ठाकुर प्यारेलाल का, याद रखना है। 1907 में प्रथम छात्र हड़ताल कहाँ हुआ छत्तीसगढ़ में, राजनांदगांव। और राजनांदगांव में कुछ भी हो रहा है तो ठाकुर प्यारेलाल सिंह का नाम याद रखना है। एक चीज याद रख लो, ठाकुर प्यारेलाल सिंह को छत्तीसगढ़ में सहकारिता का जनक कहा जाता है। क्या कहते हैं इनको, सहकारिता का जनक। लेकिन ज़्यादातर सहकारिता संबंधी काम किसने किया है, तो अपने ठाकुर साहब ने किया है, ठाकुर प्यारेलाल सिंह ने ही किया है। कुछ अपवाद है, जैसे रायपुर का जो कोऑपरेटिव बैंक है और जो महासमुंद का जो कोऑपरेटिव राइस मिल है, इसको अपने ठाकुर प्यारेलाल सिंह ने की नहीं किया है। जो कोऑपरेटिव बैंक है उसको वामन राव लाखे ने किया है और महासमुंद में जो ये कोऑपरेटिव राइस मिल है इसको भी वामन राव लाखे ने ही किया है। इस चीज़ को याद रखना है। ये दो काम बस अपने ठाकुर प्यारेलाल सिंह ने नहीं किया है।
बात करें 1908 में, तो 1908 में क्या हुआ था, माधवराव सप्रे जी गिरफ्तार हो गए थे। अब देखिए गिरफ्तार क्यों हुए, क्या था, लोकमान्य तिलक के राष्ट्रवादी विचारधारा से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे अपने माधवराव सप्रे जी। हुआ क्या, तिलक जो थे जो भी चीज़ अपने पेपर में छापते थे उसी को ये कॉपी पेस्ट हिंदी में, कॉपी पेस्ट नहीं बोलेंगे, हिंदी ट्रांसलेट कर दे रहे हैं और अपने हिंद केसरी, ये हिंद केसरी किसका है, तो माधवराव सप्रे जी का ही है, उसमें प्रकाशित करते थे। तो एक बार हुआ क्या कि तिलक ने ना केसरी जो मराठा था में प्रकाशित समाचार, ये क्या कर रहे हैं, मतलब तिलक के केसरी जो मराठा में प्रकाशित हो रहा था उसको माधवराव सप्रे क्या कर रहे थे, हिंदी ट्रांसलेट कर रहे थे हिंद केसरी। एक बार क्या हुआ, माधवराव सप्रे ने अपने हिंद केसरी में दो लेख प्रकाशित किए जिनके शीर्षक थे देश का दुर्देव, ये दुर्देव है ना, दुर्दशा नहीं लिखा है, कायदे से देश का दुर्दशा होना चाहिए, ये दुर्देव है, देश का दुर्देव और बम गोले का रहस्य। इन्हों इसको क्या किया था, माधवराव सप्रे ने अपने हिंद केसरी में छाप दिया। कायदे से क्या था, ये दोनों जो लेख थे ना वो एक देश सेवक में प्रकाशित काला पानी और अन्य जो मराठी जो लैंग्वेज के जो पत्रिकाएं थे उनमें छपे हुए थे। इनको क्या कर दिया है अपने माधवराव सप्रे ने छाप दिया। तो अंग्रेज इसको राजद्रोह समझे। अंग्रेजों ने क्या किया, इसको राजद्रोह समझा और अपने जो माधवराव सप्रे जी हैं उनको 21 अगस्त 1908 को क्या कर लिया गया, गिरफ्तार कर लिया गया। क्या किए गए हैं, माधवराव सप्रे जी 21 अगस्त 1908 को गिरफ्तार कर लिए गए हैं। क्यों गिरफ्तार किए हैं, इसी कारण से कि इन्होंने क्या किया है, वो जो दो लेख हैं उसको अपने यहाँ छाप दिया और उसको अंग्रेजों ने क्या समझा, देशद्रोह समझा। लेकिन क्या हुआ, इनके जो भाई थे बोला कि अगर तू रिटर्न में माफ़ीनामा नहीं लिखेगा, अंग्रेजों को माफ़ी नहीं मांगेगा तो मैं आत्महत्या कर लूँगा। ऐसे बहुत सारे काम हुए, मतलब इनके परिवार वाले एकदम आहत हो गए थे। अभी इनको क्या है, जेल हो गया है, तो इन पे वो कर रहे थे, फोर्स कर रहे थे कि आप माफ़ीनामा लिखो, माफ़ीनामा लिखो। तो अपने जो माधवराव सप्रे जी हैं उन्होंने माफ़ीनामा लिख दिया था। तो फिर 2 नवंबर 1908 को क्या किया गया, उनको मुफ्त मतलब जेल से रिहा कर दिया गया था। लेकिन क्या हुआ, उन्होंने आखिर माफ़ीनामा लिखा तो था अंग्रेजों को। तो ये बात हमारे देश के कांग्रेसियों को और साथ ही साथ जो रायपुर के जो जो क्रांतिकारी थे उन्हों को पसंद नहीं आया और उन्होंने माधवराव सप्रे जी का पुतला जलाया था रायपुर में। याद रखना है, माधवराव सप्रे जी का पुतला भी जलाया गया है और कहाँ जलाया गया है, तो रायपुर में जलाया गया है। इसके बाद क्या है, छत हमारे यहाँ के जो समाचार पत्र, मतलब क्या क्या समाचार पत्र हुए हैं और उनके नेता कौन थे, उसको याद रखना है। तो देखिए उसका एक छोटा सा ट्रिक है, इसको सीक्वेंस में नहीं सजा पाया हूँ, इसको यहाँ पे पहले ट्रिक बता दे रहा हूँ, फिर देखना। आप कारा सांप, मतलब एक बच्चा है वो बोल रहा है आप कारा सांप, मतलब आप एक करिया सांप हो करके, आप कारा सांप, उसके बाद हंस दिया, ही ही माँ क्षमा, क्या बोल रहा है, ही ही माँ क्षमा, मतलब अब किसी को मम्मी को बोल दिया समझ जाओ मम्मी आप करिया सांप हो, काली होगी उसकी माँ, समझ जाओ। आप कारा सांप, उसके बाद हंस दिया, ही ही माँ क्षमा जेसु, मतलब क्षमा दे दो, ही ही माँ क्षमा जेसु।
जैसे आप, आ से क्या है? अरुणोदय। अरुणोदय जो समाचार पत्र है, अरुणोदय समाचार पत्र 1921 से 22 ईस्वी में स्टार्ट हुआ था और इसके क्या है? ठाकुर प्यारेलाल सिंह। तो ये अरुणोदय, आप, अरुणोदय जो समाचार पत्र है उसको किसने संपादित किया है? तो ठाकुर प्यारेलाल सिंह। आप, कारा, कारा से क्या है? कांग्रेस पत्रिका। ये कब से स्टार्ट हुआ है? उन्नीस सौ सैंतीस में। रा से है रायपुर कांग्रेस कमेटी ने स्टार्ट किया था। आप कारा सांप, सांप से देखो क्या है? सा, तो सरस्वती। आप कारा सांप, स से क्या है? सरस्वती। ये उन्नीस सौ ईस्वी में ही स्टार्ट हुआ है और ये पद्मलाल पुन्नालाल बख्शी जी ने स्टार्ट किया था। आप कारा सांप, ही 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 मतलब क्या है? हिंदी ग्रंथ प्रकाशन मंडली और हिंद केसरी। ये हिंदी ग्रंथ प्रकाशन मंडली जो है उन्नीस सौ पाँच में स्टार्ट हुआ था और हिंद केसरी उन्नीस सौ सात में स्टार्ट हुआ था। ही ही माँ, हंस रहा है ना, ही ही माँ, माँ से क्या है? माधवराव सप्रे। तो हिंद, हिंदी ग्रंथ प्रकाशन मंडली और हिंद केसरी ये दोनों का दोनों किसका था? तो माधवराव सप्रे जी का था। ही ही माँ क्षमा जेसु, क्षमा, छ से क्या है? छत्तीसगढ़ मित्र, छत्तीसगढ़ मित्र उन्नीस सौ में स्टार्ट हुआ था। क्षमा, माँ से क्या है? इसको भी माधवराव सप्रे ने ही स्टार्ट किया था। ही ही माँ क्षमा जेसु, जे से क्या है? देखिए अपना जेल पत्रिका, जेल पत्रिका जो है उन्नीस सौ बाईस से तेईस में स्टार्ट हुआ था और इसको पंडित सुंदरलाल शर्मा ने स्टार्ट किया था। जेसु, जे से क्या है? जेल, और सु से क्या है? सुंदरलाल शर्मा। तो ये ट्रिक था दोस्तों। आप लोग क्या करो, नोट्स बना लो और नोट्स में जैसा जैसा पढ़ाता हूँ ना वैसे लिखोगे ना तो बाद में बहुत ज़्यादा काम आएगा ये। ये एक बार ट्रिक को और बोल दे रहा हूँ। क्या है अपना ट्रिक? आप कारा सांप, बच्चा बोल रहा है ना, आप कारा सांप ही ही माँ क्षमा जेसु। आ से क्या है अपना? अरुणोदय। इसको किसने स्टार्ट किया है? तो प्यारेलाल सिंह ने। ये देखिए अरुणोदय प्यारेलाल सिंह ने। का से क्या है? कांग्रेस पत्रिका। रा से क्या है? रायपुर कांग्रेस कमेटी ने स्टार्ट किया था। सांप से क्या है अपना? सरस्वती पुस्तकालय, और इसको पद्मलाल पुन्नालाल बख्शी ने स्टार्ट किया है। ये हिंद केसरी और हिंदी ग्रंथ प्रकाशन मंडली, ये माधवराव सप्रे का। क्षमा से छत्तीसगढ़ मित्र, और ये भी माधवराव सप्रे का है। जेल पत्रिका, ये पंडित सुंदरलाल शर्मा जी का है, याद रखना इस चीज़ को। अगला जो है, छत्तीसगढ़ में उन्नीस सौ नौ में सरस्वती पुस्तकालय की स्थापना हुआ। कहाँ पर हुआ है? लोकेशन क्या है इसका? राजनांदगांव। संस्थापक कौन है? ठाकुर प्यारेलाल सिंह। राजनांदगांव में हो रहा है तो ठाकुर प्यारेलाल सिंह का नाम तो आना कंपलसरी है ना, बताया हूँ। इनके सहयोगी कौन थे? पंडित राजूलाल और पंडित छबीलाल चौबे। याद रखना इस सभी चीज़ों को। अब बात करें पुस्तकालय के बारे में, तो क्या है, ये एक ऐसी संस्था थी जहां पर पढ़े लिखे लोगों का जमावड़ा होता था। यहीं से राष्ट्रीय चेतना की धारा प्रवाहित होती थी। राष्ट्रीयता की भावना जगाने में सरस्वती पुस्तकालय का बहुत बड़ा योगदान है छत्तीसगढ़ में। और इस पुस्तकालय में जनमानस को भावी आंदोलन के लिए तैयार किया जाता था। मतलब लोगों को इकट्ठा करते थे और वहाँ पर क्या करते थे, फिर ऑपरेट करते थे कि कैसे हमारे छत्तीसगढ़ में क्रांतिकारी कार्य करना है।
दोस्तों ये अभी आंदोलन का पहला पार्ट है, अभी ऐसे तीन चार पार्ट और डलेगा और उस समय क्या होगा, फिर अपना आंदोलन खत्म हो जाएगा। उसके बाद हम लोग बस्तर का इतिहास देखेंगे। अगर आप लोग को मेरा ये video पसंद आ रहा हो दोस्तों, मेरा सिर्फ और सिर्फ एक ही मकसद है, लोगों का मदद करना। अभी अगर 500 सब्सक्राइबर हुए हैं तो कम से कम 500 लोग जुड़े हुए हैं मुझसे। तो मैं यही चाहता हूँ मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचूँ। क्या है, हमारे छत्तीसगढ़ में सिर्फ 500 लोग ही तैयारी नहीं कर रहे हैं, जिनको भी ज़रूरत है। और अगर मेरा video पसंद आ रहा हो तो, अगर पसंद नहीं आ रहा तो कोई फोर्स नहीं है। अगर video पसंद आ रहा हो दोस्तों तो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। क्या है, हो सकता है उससे उनको कुछ ना कुछ मदद मिल जाए। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आप लोगों ने नहीं किया है तो, और अगर कर लिया है तो आप लोगों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों कि आप लोग मेरे साथ इस पहल में जुड़े। और video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। video पसंद आई हो तो लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। बाय।